इससे भूख बहुत तेज़ी से बढ़ता है। बकरी के कम भूख लग रहा है तो आपको तीन दिन। नमस्कार सभी भाइयों को, अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मैं आज आपको एक injection के बारे में बताऊंगा। जो बकरी दुबली रहती है, मोटी नहीं होती है, वजन नहीं बढ़ता है या भूख नहीं बढ़ता है, तो आपको इस injection को लगाने के बाद बकरी का भूख बढ़ जाएगा। तो इसके बारे में बताने से पहले तीन बातें आप ध्यान रखें। दोस्तों, कोई भी बकरी अगर है, अगर नहीं खा रही है तो उसके पीछे दो रीजन हो सकते हैं। मुख्य रीजन की बात करें तो दो हो सकते हैं। एक तो उसके पेट में ज़्यादा कीड़े होना या फिर उसको बुखार होना। तो पहले आप इंश्योर हो जाएं, क्लियर कर लें कि बकरी को तो बुखार तो नहीं है। बकरी जुगाली कर रही है, जैसे आप देख रहे हैं बकरी जुगाली कर रही है, एक्टिव है, आंखों पे सूजन नहीं है, शरीर गर्म नहीं है, तो ऐसे कंडीशन में जैसे अगर बुखार नहीं है तब भी आपको injection नहीं देना है। बुखार है तो उसके लिए अलग इलाज करना आपको। मैंने चैनल बना रखा है, हमारी ट्रेनिंग जो है पहली तारीख से हर महीने चालू हो रही है, इस महीने भी चालू हो रही है। तो दिए गए नंबर पर watsapp करके ट्रेनिंग अपनी ज्वाइन कर लीजिएगा। मैं आपको इस injection के बारे में बता रहा हूँ, ये देख रहे हैं, इस injection का नाम है बेलामाइल। यह एक सौ पैंसठ रुपये का आता है। आप लोगों को पता है मैं एक पैरा बैठ हूँ, पशु का दवा भी करता हूँ, सीमन डालना, वैक्सीनेशन करना और साथ में फार्म भी चलाता हूँ। तो इस injection का नाम है बेलामाइल और यह एक सौ पैंसठ रुपये का आता है। कितना लगाना है इस पर बात करेंगे, गाभिन को लगाना है या नहीं लगाना है। तो बकरी के पेट में जब ज़्यादा कीड़े रहेंगे तब भी बकरी खाना पीना कम कर देगी। कई बार ऐसा होता है बकरी बीमार थी, उसको आपने हाई डोज में एंटीबायोटिक दे दिया, एंटीबायोटिक कोई भी दवा, तो भूख खत्म हो जाता है, क्योंकि जो बैक्टीरिया होते हैं पेट में लाभदायक बैक्टीरिया जिसे माइक्रोफ्लोरा बोलते हैं, वो मर जाएंगे तो बकरी को भूख नहीं लगेगा। इसमें जो होता है बी कॉम्प्लेक्स, मतलब विटामिन बी समूह का जितना होता है वो, साथ में लीवर एक्सट्रैक्ट, मतलब कि लीवर को निकाल के इसमें डाल दिया गया है। यह injection हमेशा मांस में लगाया जाता है, नस में नहीं लगता है। बुखार ज़्यादा है बकरी को तो आप डोज कम करते हैं। डोज की बात करें तो आप इसको लगा सकते हैं, जैसे हमारे पास बकरी है पैंतीस से चालीस किलो के वजन है जिनका, तो उनको हम दो से तीन एम एल दे सकते हैं। तो हम बकरी को तीन एम एल देंगे, आप देख रहे हैं जैसे। इससे भूख बहुत तेज़ी से बढ़ता है। बकरी के कम भूख लग रहा है तो आपको तीन दिन देना है इस injection को। ये थोड़ा बहुत जलन देता है, ठीक ना, तो इसको आप तीन एम एल लगा सकते हैं। जैसे मैं इस बकरी को लगा रहा हूँ, आप देख रहे हैं। हमेशा मांस में आपको injection देना है, ध्यान रखें, मांस में ही देना है, ठीक ना। इसके लिए हम कहाँ लगाएंगे देखिए, हमेशा यहाँ पे देना है, ठीक ना। ये देख रहे हैं आप, यहाँ पे ऐसे किए आप डाल दिए, ठीक ना, सीधा एकदम बिल्कुल, और इसको पुश कर देंगे। थोड़ा बहुत जलन देता है। आप लोग प्रोफेशनल नहीं है, पहली बार injection लगा रहे हैं तो किसी आदमी से पकड़वा ले। जैसे मैंने दिया सिंगल, ऐसे आप नहीं दे सकते।
जिन बकरियों में भूख की कमी रहती है हमारे फार्म पे हम लोग क्या करते हैं, यही बेला माइल दो दिन दे देते हैं। जैसे कम खाती है, टेम्परेचर नॉर्मल है, थर्मामीटर से कैसे नापना है मैंने वीडियो बनाया है, ट्रेनिंग में सिखाता हूँ मैं क्या करना आपको। जो बकरियां मेरे कम खाती है, टेम्परेचर नॉर्मल है, तो यह injection दे देते हैं। उसके साथ मैंने वीडियो बनाया है पाउडर जो आता है टोना काइंड के बारे में, उसको channel पर आप देख सकते हैं, तो ये भी हम दे देते हैं, ठीक ना। टोना काइंड पाउडर दो दो चम्मच दे देंगे, बेला माइल दो दिन लगा देंगे। भूख की कमी है, बुखार नहीं है, बीमार नहीं है, बकरी कम खा रही है, लीवर में प्रॉब्लम है, तो ऐसे कंडीशन में बहुत अच्छा काम करता है। इससे बकरियों का हमारे यहाँ भूख बढ़ जाती है। तो यह देख ही रहे हैं हम लोग यूज किए हैं, पूरी बायल थी, इसको यूज करते हैं। इसको आप फोटो में लगा दूंगा, आप देख लेंगे स्क्रीन पे, या आप मेडिकल पे जाएंगे किसी मेडिकल पे आपको मिल जाएगा। ओके, धन्यवाद।